नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। आज मैं बात करने वाला हूं यूपी ट्रिपल एस सी की कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण भर्तियों को लेकर अपडेट मिला है, तो ये जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको किसी भी भर्ती को लेकर कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ सबसे पहले मिल जाए। तो देखिए, सीधा मुद्दे की बात करता हूं भैया। सबसे पहली जो खबर है वो है पेट 2022 के रिजल्ट और कट ऑफ को लेकर। देखिए, पेट का कट ऑफ लोअर पीसीएस, वीडीओ और लेखपाल 2023 भर्ती के लिए क्या होगा, इस पर आज मैंने सुबह एक वीडियो डाला था और उस वीडियो पर कुछ छात्रों का कहना यह था कि जब पेट 2022 का परसेंटाइल जारी नहीं हुआ है, स्कोर कार्ड जारी नहीं हुआ है, तो आप कट ऑफ अभी से कैसे बता सकते हो, आप कट ऑफ कैसे निर्धारित कर सकते हो। तो देखिए, उन छात्रों को मैं ये कहना चाहता हूं कि जो जितनी भी भर्तियां यूपी ट्रिपल एस सी पेट से कराएगा या कराता है, उसमें जो कट ऑफ लगता है मेन एग्जाम का, वो कट ऑफ लगता है आपके स्कोर के आधार पर। ठीक है, उनको बता दूं मैं कि कभी भी परसेंटाइल के आधार पर कट ऑफ तय नहीं होती किसी भी मेन एग्जाम की। ठीक है, हो सकता है उन्होंने, उन छात्रों ने पहली बार पैट की परीक्षा दी हो, उनको जानकारी ना हो, तो उनको मैं अवगत कराना चाहता हूं कि पैट का कोई भी भर्ती आए, चाहे वो लोअर पीसीएस हो, चाहे पटवारी हो, चाहे वीडीओ हो, कोई भी भर्ती हो, तो उसमें जो कट ऑफ लगती है वो स्कोर के आधार पर लगती है, ना कि परसेंटाइल के आधार पर। तो इसका मतलब ये हुआ कि परसेंटाइल का कोई मैटर ही नहीं है। ठीक है, परसेंटाइल का कोई अर्थ नहीं है, एक परसेंट भी अर्थ नहीं है परसेंटाइल का। ये तो केवल इसके लिए होता है कि हाँ भाई, आपका जितना परसेंटाइल है आप उतने परसेंट बच्चों में आप आते हो, केवल ये अनुमान लगाने के लिए होता है। बाकी ये केवल एक औपचारिक चीज़ है, इसका कोई प्रैक्टिकली महत्व नहीं है। प्रैक्टिकली महत्व जो है आपका वो है स्कोर, कि आपका जो है असली स्कोर कितना है, क्योंकि जो कट ऑफ तय होती है वो स्कोर पर ही तय होती है। ठीक है, अब आपने देखा होगा पिछला जो कट ऑफ लगा था, जो आपकी यूडीए एलडीए की भर्ती थी, उसमें जो कट ऑफ तय हुआ था वो 86 गया था। ठीक है, मतलब 86 जिसका स्कोर होगा वही इसमें अप्लाई कर सकता है, एग्जाम दे सकता है। ठीक है, तो अब इन 86 वाले छात्रों का, बहुत सारे छात्रों का परसेंटाइल सभी का 99 से प्लस होगा। ठीक है, तो परसेंटाइल जो है कोई मैटर नहीं करता। अब जब परसेंटाइल मैटर नहीं करता, स्कोर मैटर करता है, तो स्कोर मैं आप सभी को बता चुका हूं, सॉरी, कि इसका कितना कट ऑफ जाएगा, और आप सभी को अपना अपना स्कोर पता है कि हमारा स्कोर पेट 2022 में कितना बन रहा है, आपकी शिफ्ट में कितने प्रश्न गलत हैं, कितने सही हैं, तो उससे आप एक 99% एक एक्यूरेट अनुमान लगा सकते हैं कि हमारा स्कोर इतना है। भाई किसी के 80 क्वेश्चन ठीक हैं, किसी के 75 ठीक हैं, नेगेटिव काट कर, और कुछ प्रश्न उसमें गलत भी हैं एक दो, तो आप उनको जोड़ जाड़ कर आप ये बता सकते हो कि हमारा स्कोर पैट 2022 में इतना बन रहा है, ठीक है। और बाकी रही बात नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया की, तो नॉर्मलाइजेशन एक ऐसी प्रक्रिया है, इसमें ज़्यादा स्कोर आपका घटेगा बढ़ेगा नहीं, मुश्किल से एक या दो नंबर का असर पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ जो है कट ऑफ का अनुमान लगा सकते हैं, कोई इसमें समस्या नहीं है। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, अगली खबर है पैट 2022 का परिणाम कब तक जारी होगा। देखिए पैट 2022 के परिणाम पर बहुत तेजी के साथ काम चल रहा है। यूपी ट्रिपल एस सी बिल्कुल लगा हुआ है पूरी तेजी के साथ, जी जान से, और आपको जल्दी इसका परिणाम देखने को मिलेगा। नवंबर सॉरी दिसंबर लास्ट तक आपको परिणाम या अधिकतम जनवरी फर्स्ट वीक में आपको देखने को मिल जाएगा। क्योंकि भैया अगर परिणाम इन्होंने जनवरी के फर्स्ट वीक तक जारी नहीं किया तो इनको भर्तियां भी तो निकालनी है। कम से कम 12 से 15 भर्तियों का विज्ञापन है जो यूपी ट्रिपल एस सी को जारी करना है। अगर ये परिणाम लेट करेंगे तो इन इतनी सारी भर्तियों का विज्ञापन समय से कैसे जारी हो पाएगा, क्योंकि जुलाई के, जून जुलाई के आसपास पैट 2023 आ जाएगा, तो इनको समय से जो है पैट 2022 का परिणाम जारी करना ही होगा हर हाल में, ठीक है। तो जानकारी यही है कि पैट 2022 पर पूरा स्पीड से का, काम चल रहा है और आपका परिणाम जो है आपको जल्द देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगली खबर है लोअर 2019 के फाइनल रिजल्ट को लेकर। देखिए इस रिजल्ट को लेकर आपको बता दूं, इस रिजल्ट पर 95% काम कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। थोड़ा बहुत काम बाकी है, वो काम भी बहुत जल्द पूरा कर लिया जाएगा। उम्मीद है 3 से 4 दिनों के अंदर ये काम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। हालांकि मैंने आपसे ये कहा था कि 25 तक ये परिणाम आ जाना चाहिए, लोअर 2019 का अंतिम परिणाम। लेकिन देखिए 25 तो कल ही है, तो मुश्किल लग रहा है क्योंकि अभी इस परिणाम में कुछ काम बाकी है। तो आप 4 से 5 दिन, ठीक है, अधिकतम 4 दिन या 5 दिन, ये आप मान के चल सकते हैं, ठीक है। देखिए मैं कोई आयोग तो हूँ नहीं, जो जानकारी मिलती है वो देता हूँ, ठीक है। और यूपी ट्रिपल एस सी का ये हमेशा काम रहा है कि ये 2 दिन के काम में 6 दिन लगाता ही लगाता है, ये आप सब जानते ही हैं, ठीक है। तो हो सकता है अगले सप्ताह के 2-3 दिन आपको और इंतजार करना पड़ जाए, ठीक है दोस्तों। बाकी देखिए यूपी ट्रिपल एस सी के ऊपर है, यूपी ट्रिपल एस सी आपके इस परिणाम को परसों यानी कि शनिवार को भी दे सकता है अगर काम पूरा हो गया तो, ठीक है। तो शनिवार मान के चलिए या फिर 2-4 दिन ऊपर और ले सकते हैं आप। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं, अगली खबर है यूडीए एलडीए अंतिम परिणाम की। देखिए यूडीए एलडीए का जो अंतिम परिणाम है वो भी आपका लोअर 19 के जारी होने के एक सप्ताह या 10 दिन के अंदर जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। और आपको अगर मैं एक समय देकर चलूं तो आप मानकर चलिए कि 10 दिसंबर तक, ठीक है, 10 दिसंबर तक यूडीए एलडीए का अंतिम परिणाम जारी हो जाना चाहिए। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, अगली खबर है वीडीओ 18 के री एग्जाम डेट को लेकर। देखिए, जानकारी ये मिली है कि वीडीओ 18 के एग्जाम कराने को लेकर यूपी ट्रिपल एस सी तो पॉजिटिव है, लेकिन शासन की तरफ से कोई रिस्पॉन्स ना मिलने की वजह से इस परीक्षा को लेट कर रहा है शासन। ठीक है, यूपी ट्रिपल एस सी के स्तर पर इस भर्ती को लेट नहीं किया जा रहा। यूपी ट्रिपल एस सी के जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उनसे साफ-साफ जानकारी पता लगी है कि जैसे ही हमारे पास शासन के पत्र का जवाब आता है तुरंत हम इस भर्ती पर कार्रवाई करने वाले हैं, क्योंकि ऑलरेडी ये भर्ती बिना किसी कारण के 4 साल लेट हो चुकी है। अगर छात्र कोर्ट का रुख ना करते, कोर्ट ना जाते, तो अब तक इसका परीक्षा हो गई होती और इसका परिणाम भी आ गया होता। तो ऑलरेडी ये भर्ती बहुत ज़्यादा लेट है। ठीक है, तो यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से इस भर्ती को लेकर बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है, लेकिन शासन के पत्र के जवाब आने का इंतजार है। जवाब आते ही तुरंत इस भर्ती पर कार्रवाई होगी, मीटिंग करके इसके exam date UP triple S C जारी करेगा। और हो सकता है यूपी ट्रिपल एस सी की प्राथमिकता में यही भर्ती हो वीडियो की, जो आपको फरवरी में इसका एग्जाम देखने को मिल जाए। आगे बात कर लेते हैं भैया, लेखपाल के परिणाम को लेकर बहुत बढ़िया खबर यह है कि लेखपाल का जो आपका परिणाम है वो इस पर बहुत तेजी के साथ यूपी ट्रिपल एस सी काम कर रहा है। और जितने भी इसमें गलत छात्र हैं, आपको मैं बता चुका हूं कि 3000 के आसपास इसमें छात्र हैं जिन जिन्होंने फ्रॉड किया है, जिन्होंने नकल की है, और उन छात्रों को बाहर करने की तैयारी बिल्कुल जी जान से चल रही है। और इस भर्ती को यूपी ट्रिपल एस सी मार्च 2023 तक फाइनल करने का प्लान है यूपी ट्रिपल एस सी का। जानकारी पता लगी है कि मार्च 2023 तक इस भर्ती को फाइनल कर दिया जाएगा, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा के इसका अंतिम परिणाम जारी कर दिया जाएगा। तो अगर यूपी ट्रिपल एस सी इस भर्ती को मार्च 2023 में फाइनल करना चाहता है तो इसको परिणाम हर हाल में दिसंबर लास्ट या जनवरी की शुरुआत में देना होगा। ठीक है, और चांस भी बन रहे हैं क्योंकि इस भर्ती पर एक तो पैट के परिणाम पर और एक आपका लेखपाल के परिणाम पर और एक आपका लोअर के परिणाम पर, इन तीनों भर्तियों पर लगातार समानांतर रूप से काम चल रहा है। ठीक है, और पूरा जोरों के साथ तीनों भर्तियों पर काम चल रहा है। ठीक है, तो लेखपाल की भर्ती का परिणाम की खबर यही है कि इस भर्ती का परिणाम भी यूपी ट्रिपल एस सी जारी कर सकता है दिसंबर लास्ट या जनवरी की शुरुआत में। ठीक है दोस्तों, तो ये खबर है यूपी ट्रिपल एस सी से इन भर्तियों को लेकर और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।